नमस्कार दोस्तों, GK Arjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन UGC NET/JRF exam इतिहास भाग एक सौ तिरानवे में, जिसकी परीक्षा जून या जुलाई के फर्स्ट वीक में संभावित है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ, अ, प्रारंभ करने से पहले आपको बता दें, अगर आप लोगों को इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहां से जाकर इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है, इसमें निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम मुगल सम्राट था जिसने बंगाल के विरुद्ध सैन्य अभियान का नेतृत्व किया था? तो बंगाल के विरुद्ध सैन्य अभियान का नेतृत्व स्वयं किया था, वह प्रथम मुगल सम्राट कौन था? तो वो था हुमायूं। आंसर होगा बी, हुमायूं। क्वेश्चन नंबर दो है, कपड़े पर किए गए चित्रण निम्न में से किस हस्तलिखित ग्रंथ से संबंधित है? कपड़े पर किया गया जो चित्रण है किस हस्तलिपि ग्रंथ से संबंधित है? तो ये है हमजामनामा, हमजानामा। इसमें एक हजार चित्र है। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित चार महत्वपूर्ण युद्ध भारत में अलग-अलग क्षेत्रों में लड़े गए। तो उसी का जो है क्रम में बैठाना है, कौन सा युद्ध कब लड़ा गया था। चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस में, धर्मत का युद्ध लड़ा गया था अठारह सौ, देखिए ये गलत है, ये सोलह सौ अंठावन है। हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था पंद्रह सौ छिहत्तर में, और खानवा का युद्ध लड़ा गया था पंद्रह सौ सत्ताईस में। इसमें कौन सा आंसर क्रम में सही सुमेलित है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी सबसे पहले चौथा पंद्रह सौ सत्ताईस, उसके बाद एक पंद्रह सौ उनतालीस, इसके बाद तीसरा ये तीसरा यहाँ पर है, क्रम इसका थोड़ा सा चेंज हो गया है, पंद्रह सौ छिहत्तर में, और चौथा धर्मज सोलह सौ अंठावन में, यानी इसका आंसर हो जाएगा चार एक तीन दो क्रम से सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर चार है, मनसबदारों की संख्या में अप्रत्याशित वृद्धि हुई। तो मनसबदारों की संख्या में अप्रत्याशित वृद्धि किसके शासनकाल में हुई थी? तो ये हुई थी औरंगजेब के शासन काल में। क्वेश्चन नंबर पांच है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो मुगल कालीन व्यापार तथा वाणिज्य से संबंधित है सही नहीं है? तो ये सही नहीं है पूछा है, तो इसमें आंसर हो जाएगा बी, यानी मीर जुमला तथा शाइस्ता खान ने आयातित वस्तुओं के व्यापार पर एकाधिकार कर लिया था, ये सही सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर छः है, मुगल भारत में बाजार परिवर्तन के समकक्ष कृषि की द्रुत अनुक्रिया विशेषता परिलक्षित होती है। तो ये परिलक्षित होती है सत्रहवीं शताब्दी में तंबाकू की पैदावार में तीव्र वृद्धि से। क्वेश्चन नंबर सात है, सम्राट द्वारा नियुक्त कर सीधे राज्य से वेतन पाने के स्थान पर मनसबदारों से वेतन पाने वाले सैनिक कहलाते थे। तो ये सैनिक कहलाते थे दाखिली। आंसर होगा डी, दाखिली। क्वेश्चन नंबर आठ है, मनसबदारी प्रणाली में दुअस्पा सिंहस्पा श्रेणी की स्थापना की गई थी। तो ये श्रेणी की स्थापना की गई थी किसके ने किया था या किसके शासनकाल में? तो ये किया था जहांगीर ने। क्वेश्चन नंबर नौ है, जहांगीर के शासनकाल में नादिर उल अस्त्र की उपाधि दी गई थी। तो नादिर उल अस्त्र की उपाधि किसको दी गई थी? तो ये दी गई थी उस्ताद मंसूर को। ये चित्रकला की बड़ी उन्नति थी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, क्वेश्चन नंबर दस इसमें मिस प्रिंटिंग हुआ है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा सेनाओं का नेतृत्व किसने किया था? तो मराठा सेनाओं का नेतृत्व किया था सदाशिव राय ने। आंसर होगा बी, सदाशिव राय ने। क्वेश्चन नंबर बारह है, रणभूमि में अपने पतियों के साथ स्त्रियों के जाने की प्रथा को किसने बढ़ावा दिया था? तो ये बढ़ावा दिया था सदाशिव राव ने।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अठारहवीं शताब्दी में खालसा एक ऐसी संस्था थी जिसका उद्देश्य था, इसमें कूट में से आंसर चुनना है। देखिए उद्देश्य क्या था इनका, सिखों के राष्ट्रमंडल को केवल एक धार्मिक, सैन्य तथा राजनीतिक संगठन बनाना। दूसरा है, सही है ये पहला। दूसरा है खालसा तथा सिख कुल के प्रशासन को एक जनतांत्रिक स्वरूप देना, ये भी सही है। तीसरा है सभी व्यक्तिगत सदस्यों को समान राजनीतिक, धार्मिक तथा सामाजिक सुविधाएं देना, ये भी सही है। चौथा है असमानता की छाया वाले प्रत्येक परिवार को प्रोत्साहित करना, ये भी सही है। यानी कि इसका आंसर हो जाएगा डी, एक दो तीन चार इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध से संबंधित विख्यात मराठा शासक महादी महादजी का वंशज था। तो इनका वंशज था सिंधिया। आंसर हो जाएगा बी, सिंधिया। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, पंजाब में बंदा बहादुर के विद्रोह का कारण था। तो पंजाब में बंदा बहादुर के विद्रोह का क्या कारण था? कारण ये था कि मुगलों द्वारा सिखों का धार्मिक उत्पीड़न। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्न में से किनके मध्य 1731 ईस्वी में वारना संधि हुई थी या वारना की संधि हुई थी? तो ये संधि हुई थी कोल्हापुर के संभाजी छत्रपति तथा सतारा के शाहू छत्रपति के बीच, और ये संधि हुई थी अप्रैल 1731 में। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, पेशवा बाजीराव प्रथम ने मुगलों से सूबेदारियां प्राप्त की हुए। यानी पेशवा जो बाजीराव प्रथम ने जो है मुगलों से सूबेदारियां प्राप्त की वे, तो वे प्राप्त की थी गुजरात तथा मालवा से। आंसर हो जाएगा सी, गुजरात तथा मालवा से। क्वेश्चन नंबर 18 है, सुमिलित करने के लिए, तो चलिए इसको सुमिलित करते हैं। द्वितीय कर्नाटक युद्ध, तो द्वितीय कर्नाटक युद्ध कब लड़ा गया की संधियां किसके द्वारा खत्म हुई थी? पांडिचेरी के संधि द्वारा। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, तो ये मंगलोर की संधि के तहत समाप्त किया गया था। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, तो ये जो है श्रीरंगपट्टनम के संधि के द्वारा समाप्त किया गया। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, तो ये जो है सालबाई की संधि द्वारा समाप्त किया गया। इस प्रकार ये सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध सत्रह सौ उन्यासी से बयासी ईस्वी से संबंधित है। तो ये संबंधित है, इसका सही कालक्रम में जो है कूट से आंसर चयन करना है। इसमें आंसर हो जाएगा ए, सबसे पहले सूरत की संधि हुई थी, ये हुई थी 1775 में। इसके बाद दूसरे नंबर पर है पुरंदर की संधि, तो ये हुई थी 1776 में।
एक पुरंदर की संधि सत्रह सौ पैंसठ में भी हुई थी और ये सत्रह सौ छिहत्तर वाला है। इसके बाद बड़ा गांव सम्मेलन हुआ था, ये हुआ था सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी में, और सालबाई की संधि हुई थी सत्रह सौ बयासी ईस्वी में, यानी कि इसका आंसर ए सही क्रम में है। क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्न में से किस भारतीय को अंग्रेजों द्वारा भारतीय सिविल सेवा से पदच्युत किया गया था? तो ये पदच्युत किया गया था सिविल सेवा से, तो वे थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, भारत में पुर्तगालियों का वाणिज्यिक उद्देश्य था। तो भारत में पुर्तगालियों का वाणिज्यिक उद्देश्य क्या था? तो इनका वाणिज्यिक उद्देश्य था, आंसर होगा डी, काली मिर्च तथा अन्य उत्कृष्ट मसालों के व्यापार का अधिग्रहण। क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्न में से किस अधिनियम ने संवैधानिक निरंकुशता के सिद्धांत का अनुमोदन किया? तो संवैधानिक निरंकुशता के सिद्धांत का अनुमोदन किया तो वे थे 1935 का अधिनियम। 1935 का अधिनियम के द्वारा जो है संवैधानिक निरंकुशता के सिद्धांत का अनुमोदन किया गया था। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और इनका सही कालानुक्रम निम्न कूट से चयन करना है। तो चलिए देखते हैं इसमें, इसका आंसर होगा डी, सबसे पहले पंजाब का अधिग्रहण किया गया था, सबसे पहले ऑप्शन के अनुसार। इसके बाद हुआ था उदयपुर का अधिग्रहण, फिर झांसी का और लास्ट में अवध का अधिग्रहण। इस प्रकार ये डी इसका आंसर सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना किसके कार्यकाल में हुई थी? तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना के किसके कार्यकाल में हुई थी? तो ये हुई थी लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्नलिखित घटनाओं पर जो है सही कालक्रम क्या है? तो ये घटनाओं का सही कालक्रम क्या है? तो इसमें आंसर हो जाएगा बी, यानी दो तीन चार एक। अगर दूसरे नंबर पर देखा जाए तो दिया है पानीपत का तृतीय युद्ध। पानी पानीपत का तृतीय युद्ध सबसे पहले हुआ था, तो ये कब हुआ था सब लोग जानते हैं, सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। पानीपत का तृतीय युद्ध किस कब हुआ था? सत्रह सौ इकसठ में, चौदह जनवरी को।
और इसके बाद तीसरा दिया तृतीय मैसूर युद्ध। तो तृतीय मैसूर युद्ध हुआ था 1790 ईस्वी में। और इसके बाद दिया है एक नंबर तृतीय मराठा युद्ध। तो तृतीय मराठा युद्ध कब हुआ था? तो ये हुआ था 1817 से 18 ईस्वी में। और तृतीय बर्मा युद्ध ये कब हुआ था? ये चौथा है अंतिम। तो ये हुआ था 1885 से छियासी में। ये डेट है इसका क्रम में, इस प्रकार इसका क्रम बैठा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है, निम्नलिखित में से कौन से युद्ध के साथ ही अंग्रेजी आधिपत्य को फ्रांस की चुनौती समाप्त हो गई? तो वह युद्ध था वांडीवास का युद्ध। और यह युद्ध लड़ा गया था वांडीवास का युद्ध 1760 ईस्वी में। अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच हुआ था, जिसमें जो है फ्रांसीसी बुरी तरह पराजित हुए थे। क्वेश्चन नंबर 27 है, निम्नलिखित घटनाओं सॉरी निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1826 ईस्वी की यादबू संधि ने रास्ता साफ किया और इस क्रम से आपको सही कथन का चयन करना है। तो इसमें देखिए, पहला दिए अंग्रेज व्यापारियों के लिए आश्वासनपूर्ण संरक्षण था, ये सही है। दूसरा है अंग्रेजों के लिए एक करोड़ रुपए की क्षतिपूर्ति किया गया था, ये भी सही है। तीसरा है वर्मा के लोगों तथा अंग्रेजों के बीच घोर लड़ाई, ये गलत है। चौथा है चाय के लिए असम के अधिग्रहण, ये भी गलत है। यानी कि इसका आंसर हो जाएगा ए, एक और दो इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर 28 है, निम्न में से कौन सा नवाब 1856 ईस्वी में अवध के ब्रिटिश राज्य में अंग्रेजों द्वारा विलय किए जाने के समय पदच्युत किया गया था? तो ये पदच्युत किया गया था जिसका नाम था वाजिद अली शाह, यानी कि इसका आंसर सी होगा वाजिद अली शाह 1856 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 29 है कथन और कारण से। तो कथन है इसमें, अंग्रेजों ने विधि सम्मत शासन की आधुनिक धारणा को भारत में प्रारंभ किया। कारण है अंग्रेजों द्वारा भारत में उस समय प्रचलित व्यक्ति भी सिविल कानून को मान्यता प्रदान नहीं की। तो देखिए ए सही है लेकिन इसमें आर गलत है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, कथन ए सही है किंतु आर गलत है। क्वेश्चन नंबर 30 है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और इनमें से कौन सा कथन सही है। तो चलिए देखते हैं इसमें कौन सा कथन सही है। दिया है इंग्लैंड के प्रधानमंत्री द्वारा दिए गए वक्तव्य की भारतीय सिविल सेवा में मौजूद ब्रिटिश तत्व प्रशासन के फौलादी ढांचे के ढांचे या ढांचा के समान है जो भारत के लिए शाश्वत रूप से अपरिहार्य के परिणाम थे। दिया इसमें वेल्स के राजकुमार की यात्रा का बहिष्कार, ये गलत है। दूसरा, इंग्लैंड की संसद की घोषित नीति के विपरीत भारतीकरण की प्रक्रिया में मंदता, ये सही है। तीसरा है कांग्रेस के विरुद्ध दमनकारी कदम, तो ये गलत है। चौथा है सार्वजनिक सेवाओं के लिए बिठाए गए ली कमीशन द्वारा उदारवादी स्तुतियाँ, ये भी सही है। यानी दो और चार इसमें सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, दो और चार इसमें सही है। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के आदि से शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।